हेलो स्टूडेंट्स, आज हम twelfth class subject ITP lesson two array का पढ़ें एरे पढ़ेंगे। एरे जैसा आपको डेफिनेशन नज़र आ रही है, एरे समान प्रकार के एकाधिक मानों का समूह है। Array is a collection of similar type large amount data. सामान्यतः हम प्रोग्राम निष्पादन के दौरान किसी भी प्रकार के मान को संग्रहित करने के लिए वेरिएबल्स का प्रयोग करते हैं। यदि मैंने एक इंट प्रकार के वेरिएबल की घोषणा करी x और उसे मान प्रदान करा पाँच, तो वो मेमोरी में अपने अंदर पाँच को संग्रहण करेगा। लेकिन जब मैंने x का मान बदल के सात करा तो पुरानी वैल्यू यानी पाँच लॉस्ट हो जाएगी, वैनिश हो जाएगी और अब x पर पाँच के बजाय सात संग्रहित हो जाएगा। एक, दो, तीन, चार या कुछ मानों तक तो यह बात संभव है, लेकिन जब मुझे अपने पाँच सब्जेक्ट के मार्क्स स्टोर करने हैं एक ही चर का प्रयोग करते हुए, मैंने x में अपने एक सब्जेक्ट के मार्क्स नौ स्टोर करे, x का वर्तमान मान हुआ नौ, लेकिन बाद में मैंने जब उसमें चार संग्रहित किया तो पुराना मान यानी नौ मेरा खो गया, लॉस्ट हो गया, ओवरलैप हो गया चार के द्वारा। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि एक वेरिएबल एक समय में मात्र एक ही मान को संग्रहित कर सकता है। इस प्रकार हम सामान्य चर में एक से अधिक मान का संग्रहण नहीं कर सकते। साथ ही जब हमें कुछ वेरिएबल प्रयोग में लेने हैं तो हम इस प्रकार से कॉमा सेपरेटर का प्रयोग करते हुए एक ही कथन स्टेटमेंट में एक से अधिक समान प्रकार के चरों का घोषणा कर सकते हैं, एक्स वाई जेड इस तरह से। लेकिन जब हमें लाखों करोड़ों में चरों की घोषणा करनी हो, लाखों करोड़ों में मानों का प्रयोग लेना हो, तो इस प्रकार इतने अधिक चरों की घोषणा करना, उन्हें संभालना, उन्हें प्रयोग में लेना और व्यवस्थित करना काफी जटिल हो जाता है। तो इस प्रकार एक एक वेरिएबल की घोषणा करने के बजाय जब हमारे पास समान प्रकार के मानों का संग्रहण हो, समान प्रकार के मानों का प्रयोग करना हो, तो हम कई सारे चरों के बजाय एक एरे की घोषणा करते हैं। जैसे इस कथन में मैंने एक्स वाई जेड तीन चरों का घोषणा करा है। ये तीनों इंट प्रकार के मानों का संग्रहण करेंगे, मेमोरी में अपनी अलग-अलग स्थान लेंगे। लेकिन यहाँ इस कथन में मैंने इंट प्रकार के एक चर की घोषणा करी है जिसका नाम है एक्स, और यह सबस्क्रिप्ट बॉक्स दर्शाता है कि यह सामान्य चर नहीं, एक एरे है जो अपने में तीन मानों का संग्रहण करेगा और तीनों मान एक्स नाम से पहचाने जाएँगे। इस प्रकार हम देखते हैं कि यदि मैं अपने पाँच विषयों के मार्क्स स्टोर करने के लिए एक वेरिएबल के बजाय एक एरे का यूज करूँ तो ये एक्स नाम का वेरिएबल ही मेरे पाँच मार्क्स को या मेरे पाँच मानों को संग्रहित कर सकेगा।
इस प्रकार एक एरे समान प्रकार के एकाधिक मानों का समूह है, अर्थात यह एक ही समय में एक से अधिक मानों का संग्रहण कर सकता है, लेकिन सभी प्रकार का डाटा टाइप समान होना चाहिए, अर्थात वो अलग अलग प्रकार के मानों का संग्रहण नहीं करेंगे। इसके अतिरिक्त एक ही कथन में घोषित वेरिएबल या चर अलग अलग मेमोरी स्थान लेते हैं, अर्थात डायनामिक मेमोरी लेते हैं, यानी वो हार्ड डिस्क के किसी भी भाग पर संग्रहित हो सकते हैं। आवश्यक नहीं है कि एक कथन में घोषित किए गए चर सभी एक स्थान पर मेमोरी लेंगे, लेकिन एरे एरे मेमोरी में निरंतर स्थान ग्रहण करता है, अर्थात एरे के कितने भी चर हो, पाँच चर हो, सौ चर हो, कितने भी चर हो, वो मेमोरी में निरंतर स्थान लेते हैं, ना कि सामान्य चरों की भांति अलग अलग स्थान लेते हैं। जब हम एक एरे घोषित करते हैं तो एरे की घोषणा के समय घोषणा के समय हमने हमें निम्न तीन बातें बतानी आवश्यक है। एरे के द्वारा संग्रहित किए जाने वाले मानों का डाटा टाइप, एरे का नाम अर्थात उसकी पहचान, और एरे द्वारा संग्रहित किए जाने वाले मानों की संख्या अर्थात उसका आकार। जैसे नीचे उदाहरण में हम देख रहे हैं, इंट एक्स पांच केयर एक्स छह, यह एरे इंटीजर प्रकार के पूर्णांक प्रकार के पाँच मानों का संग्रहण करेगा। सभी का नाम एक्स होगा, लेकिन उनकी भिन्न भिन्न पहचान के लिए उन्हें अलग अलग इंडेक्स नंबर प्रदान किए जाते हैं। इंडेक्स नंबर हमेशा जीरो से प्रारंभ होते हैं और आकार से एक कम पर समाप्त होते हैं। यह एरे कैरेक्टर प्रकार के वर्णाक्षर प्रकार के पाँच मानों का संग्रहण करेगा। अब यहाँ देखिए, जब हम संख्यात्मक मान लेते हैं तो जितने भी हमने उसका साइज दिया है वो उतने मानों का संग्रहण करता है, लेकिन क्योंकि केयर एरे या कैरेक्टर प्रकार के एरे का अंत नल मान के द्वारा किया जाता है, यह नल मान वहां स्वतः फीड कर दिया जाता है यदि प्रयोगकर्ता फीड नहीं करता है। तो इस प्रकार आकार छह होने के बावजूद भी अंतिम मान नल रहेगा और प्रयोगकर्ता इस एरे में मात्र पांच मानों का ही संग्रहण कर सकेगा। जब हम एरे घोषित करेंगे एक्स पांच तो यह मेमोरी में लगभग इस प्रकार स्थान लेगा। एक्स एट जीरो पहला वेरिएबल, एक्स एट वन दूसरा वेरिएबल, और इस प्रकार क्योंकि इसका आकार पांच है तो अंतिम चर बनेगा एक्स एट फोर। एरे का पहला इंडेक्स अर्थात जीरो, यह कहलाता है L B lower bound. Array का अंतिम इंडेक्स जो हमारे यहाँ पर फिलहाल पांच आकार होने के कारण चार है, यह कहलाता है यूबी। ये सदैव एरे के आकार से एक कम होता है, वन लेस देन साइज।
एरे की घोषणा के बाद एरे का प्रारंभीकरण। प्रारंभीकरण या इनिशियलाइजेशन से तात्पर्य है किसी भी चर को प्रारंभ करने से पूर्व या प्रयोग में लेने से पूर्व उसे पहली बार या प्रारंभिक मान प्रदान करना। सामान्यतः सी प्लस प्लस में चर को घोषित होते ही गार्बेज मान अर्थात कोई भी मान प्रदान कर दिया जाता है। तो ऐसे में हम यदि एरे को प्रयोग में लेने से पूर्व अर्थात घोषणा के समय, यह कथन देखिए, एरे को घोषित करने का कथन है, डाटा टाइप, एरे का नाम और एरे का साइज। तो ऐसे में हम एरे को घोषणा के समय यदि मान प्रदान करना चाहते हैं तो इसे हम एरे का प्रारंभीकरण कहेंगे। पहले कथन में, पहले कथन में हमने एरे का साइज बताया है पांच और सामने हमने देखा है कर्ली ब्रेस में हमने पांच मान कॉमा यानी सेपरेटर ऑपरेटर के साथ में प्रदान करें, यानी एरे की एक्स की जीरो इंडेक्स पर नौ, पहली इंडेक्स पर सात, दूसरे इंडेक्स पर तीस, तीसरी इंडेक्स पर चार और चौथी यानी यूबी जो कि आकार से एक कम होगी पर सोलह मान संग्रहित हो जाएगा। लेकिन दूसरे कथन में देखिए हमने मान प्रदान किए हैं लेकिन आकार हमने नहीं बताया। तो जब हम एरे को इनिशियलाइज करते समय, प्रारंभिक मान देते समय एरे का आकार नहीं बताते हैं तो दिए गए मानों की संख्या के आधार पर एरे का आकार निर्धारित कर लिया जाता है। इस उदाहरण में हमने एरे को तीन मान दिए हैं, दो सेपरेटर ऑपरेटर का यूज करते हुए, कॉमा ऑपरेटर का यूज करते हुए। तो क्योंकि हमने तीन मान दिए हैं तो यहाँ एरे का आकार स्वतः तीन मान लिया जाएगा या तीन निर्धारित कर दिया जाएगा। वन डी एरे या सामान्य एरे, जब भी हम सामान्य एरे की बात करते हैं तो वो ऑलमोस्ट वन डी एरे के समान ही होता है। तो हम अब चित्रीय निरूपण देखते हैं। चित्रीय रूप से हम एरे को किस प्रकार निरूपित कर सकते हैं या समझ सकते हैं। हम एरे को सामान्यतः दो रूपों में चित्रा, चित्रीय निरूपण करते हैं। एक, मेमोरी में उसके द्वारा लिए गए स्थानों के आधार पर या मेमोरी में एरे किस प्रकार संग्रहित होगा इसके आधार पर। दो, मानवीय रूप में एरे या एरे में संग्रहित मान किस प्रकार प्रयोग में लिए जाते हैं या मानव उन्हें अपने प्रयोग में किस प्रकार निरूपित करता है। उदाहरण के तौर पे हमने यहाँ पे x नाम का वेरिएबल लिया है जिसके अंदर पांच मान है, मान नीचे वाले हैं, इंडेक्स नंबर ये है, अर्थात x एट टू पर संग्रहित मान है तीन, x एट जीरो पर संग्रहित मान है चार। मानव जब इन्हें प्रयोग में लेगा तो इन मानों को मानव हॉरिजॉन्टल यानी लंबवत, वर्टिकल सॉरी वर्टिकल यानी ऊर्ध्वाधर, हॉरिजॉन्टल यानी क्षैतिज रूप में किसी भी रूप में लिख सकता है। लेकिन मेमोरी में एरे सदैव निरंतर और लीनियर इसी रूप में संग्रहित होगा, ये कभी भी इस रूप में यानी हॉरिजॉन्टल रूप में संग्रहित नहीं होगा।
एरे के प्रकार। एरे को हम विभिन्न श्रेणियों में श्रेणीबद्ध या कैटेगराइज कर सकते हैं। एरे को श्रेणीबद्ध करने या इसके प्रकारों का अध्ययन करने के लिए हम तीन कैटेगरीज का या तीन मापदंडों का प्रयोग करते हैं। सबसे पहला और कॉमन कैटेगराइजेशन, सबसे पहले हम एरे को उसके डायमेंशन के आधार पर, डायमेंशन से तात्पर्य है एरे कितनी दिशाओं में मानों का संग्रहण करता है या कितने दिशाओं में या डायमेंशंस में मानों का संग्रहण करता है। वन डी, जब एरे सरल रेखा में अर्थात एक ही दिशा में मानों का संग्रहण करता है, वन डी एरे एक आयामी एरे कहलाता है। जब एरे मैट्रिक्स के फॉर्मेट में अर्थात पंक्ति और कॉलम दोनों रूपों में मानों का संग्रहण करता है, टू डी एरे कहलाता है। वन डी और टू डी का एग्जाम्पल अगर हम देखें तो किसी एक विद्यार्थी के पाँच विषय के मार्क्स या एक विषय में पूरी क्लास के बच्चों के मार्क्स वन डी एरे कहलाएँगे। लेकिन जब विभिन्न विषयों में विभिन्न बच्चों के मार्क्स हम देखते हैं तो वो ऑलमोस्ट एक मैट्रिक्स फॉर्मेट का निर्माण करती है और वही कहलाती है आपकी टू डी एरे। एरे का घोषणा के आधार पर वर्गीकरण, स्थिर और गतिज। जब एरे को प्रोग्राम के प्रारंभ में अर्थात प्रोग्राम की कोडिंग में आकार निर्धारित कर दिया जाता है, स्थिर एरे कहलाता है। लेकिन जब कोडिंग के बजाय रन टाइम पर एरे का आकार निर्धारित किया जाता है, वह गतिज डायनेमिक कहलाता है। स्थिर एरे, जब भी प्रोग्राम चलेगा एरे का आकार सदैव यही रहेगा। लेकिन गतिज एरे प्रयोगकर्ता की आवश्यकता के अनुरूप हम एरे का आकार इसमें बदल सकते हैं। तीसरा वर्गीकरण डाटा टाइप के आधार पर। एरे यदि संख्यात्मक मानों को, संख्यात्मक मान पूर्णांक या दशमलव कोई भी, जब हम संख्यात्मक मानों का संग्रहण करते हैं तो एरे कहलाता है न्यूमरिक एरे। जब हम कैरेक्टर यानी वर्णाक्षर का संग्रहण करते हैं तो एरे कहलाता है कैरेक्टर या स्ट्रिंग एरे। क्योंकि सी प्लस प्लस स्ट्रिंग का प्रयोग करने के लिए कोई भी डाटा टाइप उपलब्ध नहीं कराता है। वर्णाक्षर मानों का एक मान हो चाहे वर्णाक्षरों का समूह हो, उनके लिए मात्र कैर डाटा टाइप है। सो कैरेक्टर डाटा टाइप को डिक्लेयर करने के लिए हम कैर डाटा टाइप का यूज करते हैं, तो हम इसे स्ट्रिंग एरे के साथ साथ कैरेक्टर एरे भी कहते हैं। आज हमने जो भी पढ़ाई करी है उसके लिए आप रिवीजन वर्क या अपना होमवर्क देखिए। एरे को परिभाषित करें, डिफाइन टर्म एरे, एरे की घोषणा को सूत्र व उदाहरण द्वारा बताएँ, एरे के प्रकार बताएँ। Thank you.